गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ Android mobile की कुछ सेटिंग्स। हाँ दोस्तों, जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ वो ट्रिक आपको ज़रूर फॉलो करनी चाहिए दोस्तों। बहुत ही हिडन ट्रिक है मोबाइल की जो आपको पता होनी चाहिए। कुछ ट्रिक बताऊंगा जिनको आपको अपने मोबाइल में ऑन करना ही करना चाहिए और कुछ ट्रिक ऐसी बताऊंगा जिनको अपने मोबाइल में ऑफ करना चाहिए। और दोस्तों ये बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, यदि आपने इनको ऑन और ऑफ नहीं किया तो दोस्तों आपके मोबाइल की सिक्योरिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। हाँ दोस्तों, तो मैं आपको बताने वाला हूँ वो चीज़ आप ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों एक एक करके मैं आपको स्टेप बताऊंगा मोबाइल में, तो उन सारे स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, आगे मैं बताने वाला हूँ। और दोस्तों सबसे पहले तो आप video को लाइक करके कमेंट बॉक्स में चैनल का नाम लिख दीजिए Technical Monu. और दोस्तों video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ hidden tricks बता देता हूँ, हिडन सेटिंग्स बता देता हूँ मोबाइल के अंदर, जो आपके मोबाइल में बिल्कुल ऑन या ऑफ होनी चाहिए, वो कंडीशंस के अकॉर्डिंग है, वो अभी मैं आपको आगे बता दूंगा। तो ये आपके मोबाइल में ज़रूर ऑन ऑफ होनी चाहिए, तो ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं video स्टार्ट।
तो दोस्तों अब मैं आपको एक एक करके सारी ट्रिक्स बता देता हूँ। तो दोस्तों फर्स्ट नंबर की ट्रिक है, हमको दोस्तों सेटिंग्स में जाना है, मोबाइल की सेटिंग्स में, और यहाँ पे जाने के बाद में हमको नीचे इसको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में एक ऑप्शन दिखेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हैं। हम इस पर क्लिक करेंगे, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक किया, अब इसके बाद में आप नीचे देखेंगे यहाँ पे आपको सिस्टम सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखेगा, मैं इस पर क्लिक कर दूँगा। मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों अब यहाँ पे आप देखेंगे डिवाइस सिक्योरिटी में दो ऑप्शन दिख रहे हैं, सिम कार्ड लॉक का ऑप्शन भी दिख रहा है दोस्तों। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे सिम कार्ड लॉक का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से हमको सिम फर्स्ट और सिम टू जो भी सिम है उनको लॉक कर देनी है। लॉक का मतलब ये है दोस्तों कि जैसे कि आ, मैं अभी यहाँ पे सेकंड सिम ले लेता हूँ, सिम टू पे मैं लॉक लगाना चाहूँगा, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों अब मैं इसका मतलब समझा देता हूँ। इसका मतलब ये है कि दोस्तों मान लो आपका मोबाइल कोई चोरी कर लेता है या कहीं खो जाता है, किसी व्यक्ति को पा जाता है, तो दोस्तों उसको सिम भी मिल जाएगी और उस सिम की मदद से दोस्तों वो बहुत सारा डेटा हमारे मोबाइल का चोरी कर सकता है। वो ईमेल आईडी भी पता कर सकता है, वो ईमेल आईडी के पासवर्ड भी पता कर सकता है और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों वो हमारे यूपीआई के थ्रू ये ट्रांजैक्शन भी कर सकता है। हाँ दोस्तों, यदि उसको ईमेल आईडी, ईमेल आईडी के पासवर्ड पता लग जाएंगे तो दोस्तों वो हमारे यहाँ पर जो पैसे होते हैं बैंक अकाउंट में वो भी गायब कर सकता है ओनली सिम कार्ड से। इसलिए दोस्तों यहाँ पे लॉक लगाना ज़रूरी है। अब दोस्तों आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है लॉक सिम कार्ड, हम इस पर ऑन करेंगे तो यहाँ पे ये हमसे सिम पिन मांगेगा, यानी कि यहाँ पे हमको पासवर्ड यहाँ पे डालने पड़ेंगे। अब दोस्तों पासवर्ड आप वो ही डालिएगा जो आपको याद रहे। यदि आप यहाँ पे वो पासवर्ड, वो पासवर्ड आप मत डालिएगा जो आप भूल जाते हैं, आपको जो याद रहे वो ही आप यहाँ पे डालिएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे सिम कार्ड लॉक हो जाएगा। अब इससे क्या होगा कि मान लो कोई भी व्यक्ति को मोबाइल पा भी जाएगा दोस्तों, तो वहाँ पे लॉक लगा हुआ होगा आपके मोबाइल में, तो वो वहाँ पे सिम कार्ड निकाल के दूसरे मोबाइल में लगाएगा, तो दोस्तों वहाँ पे दूसरे मोबाइल में लगा तो लेगा वो, लेकिन वहाँ पे दोस्तों उससे पासवर्ड मांगेगा, दूसरे मोबाइल में लगाएगा तो, तो पासवर्ड मांगेगा तो वो सिम कार्ड यूज ही नहीं कर पाएगा। और दोस्तों वो 10 से ज़्यादा बार यहाँ पे ट्राई करेगा सिम कार्ड यहाँ पे पिन डालने की, गलत पिन डालने की, तो दोस्तों वहाँ पे सिम कार्ड लॉक हो जाएगा। फिर वहाँ पे पी यू के कोड आपसे मांगे जाएंगे, वो आपको कस्टमर केयर से ही मिलेंगे दोस्तों। फिर वो तब जा कर के आपका यहाँ पे सिम कार्ड वापस से चालू होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो ये काम आप कर लीजिएगा, यहाँ पे सिम कार्ड लॉक ज़रूर कर लीजिएगा, ये आपकी सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी है और दोनों सिम में ही कर लीजिए, यहाँ पे कर लेना है आपको। अब ये तो हुई फर्स्ट ट्रिक। अब दोस्तों दूसरी ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। दूसरी ट्रिक क्या है दोस्तों, दूसरी ट्रिक आपको वापस से यहाँ पे Setting में जाना होता है, मोबाइल की Setting में, और नीचे जाने के बाद में वापस से आपको वही पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे जाना होता है। ऊपर का आप देख रहे हैं, उस पर जाने के बाद में नीचे आपको सिस्टम सिक्योरिटी में जाना होता है। यहाँ पे गए, इसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे, आपको ऊपर ही ऊपर देखिए आपको यहाँ पे फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन दिखेगा, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। और इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, फाइंड माई डिवाइस ऐप नीचे आप देखेंगे तो, और फाइंड माई डिवाइस वेब। तो दोस्तों यहाँ पे फाइंड माई डिवाइस ऐप पे मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में अब नीचे आपको ईमेल आईडी दिखेगी आपकी, और कंटिन्यू एज जो ईमेल आईडी का नेम है वो दिखेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे फाइंड माई डिवाइस को ऑन कर देना है। यहाँ पे आप इसमें डिवाइस ऐप में और डिवाइस वेब दोनों में ऑन कर लीजिएगा। अब दोस्तों इसका क्या बेनिफिट है, मान लो आपका मोबाइल चोरी हो जाता है, कहीं खो जाता है और आपके मोबाइल में इंटरनेट चालू रहता है दोस्तों, तो आप अपने मोबाइल की लोकेशन आराम से पता कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, ये मोबाइल की लोकेशन बताने में बहुत मदद करता है दोस्तों, ये जो फीचर मैंने आपको बताया है फाइंड माई डिवाइस का। तो ये एक्चुअली आजकल नए मोबाइलों में ये बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन रहता है दोस्तों, लेकिन यदि आपके मोबाइल में नहीं भी हो तो आप फाइंड माई डिवाइस ऐप को भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं यदि नहीं हो तो, और उससे आप यहाँ पे इसको ऑन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये दो फीचर मैंने आपको बता दिए हैं। इसके अलावा अब मैं आपको तीसरा फीचर भी बता देता हूँ। तीसरा फीचर भी वही Setting में आपको जाना होता है। Setting में जाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना होता है, यहाँ पे एक ऑप्शन होगा दोस्तों। अब वो ऑप्शन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर आप देखिए डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन दिखेगा, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। इस पर क्लिक करने के बाद में अब दोस्तों इसके दो बेनिफिट है, जो ये ट्रिक बता रहा हूँ इसके दो बेनिफिट है। अब बेनिफिट क्या है, इस पर हमारे मोबाइल में अक्सर यहाँ पे लाइट मोड ऐसे ऑन रहता है दोस्तों, ठीक है। अब इससे क्या होता है, लाइट मोड में हमारे मोबाइल की बैटरी भी ज़्यादा खर्च होती है और हमारी आंखों पर भी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, यानी कि हमारी आंखें भी जल्दी ख़राब होने की संभावना रहती है।
यदि हम लाइट मोड में रखते हैं तो। तो हमको क्या करना है, इसको डार्क मोड में इस तरीके से कर लेना है। अब डार्क मोड में करने से हमारी आंखों पे ज़्यादा इफेक्ट भी नहीं पड़ता है, आंखें ख़राब होने की संभावना भी कम रहती है। और यहाँ पे जो आप देखेंगे आँखों पे का तो प्रभाव कम ही पड़ता है आँखों में। इसके अलावा मोबाइल की जो बैटरी होती है दोस्तों वो बहुत कम खर्च होती है यहाँ पे डार्क मोड ऑन होने पर। तो ये काम आप यहाँ पे कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप को मैंने ये ट्रिक भी बता दी है। अब दोस्तों चौथी ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। चौथी ट्रिक क्या है? चौथी ट्रिक ये है कि दोस्तों सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में चैनल का नाम लिख दीजिएगा, ठीक है गाइज। और अब यहाँ पे पांचवी ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। पांचवी ट्रिक ये है दोस्तों, आपके मोबाइल में बहुत सारे ऐप ऐसे होते हैं दोस्तों जो जिनको परमिशन किसी और की चाहिए होती है और उसके अलावा भी वो एक्स्ट्रा परमिशन ले लेते हैं हमारे मोबाइल में। जैसे कि यहाँ पे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो अब उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे हमको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद में एक ऐप्स का ऑप्शन होगा दोस्तों, ऐप्स के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे ऊपर से तीसरे नंबर का, मैं इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद में ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा ऊपर, तो मैं इस पर यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद में अब दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे फाइव पैसा फर्स्ट नंबर का ऐप है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। इसमें क्लिक करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे अब सेकंड नंबर का ऑप्शन है परमिशंस, इस पर मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे ये अलाउड का ऑप्शन है यहाँ में, यानी कि मैंने कैमरे वाली परमिशन यहाँ पे दे रखी है। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे तो दे रखी है क्योंकि मैंने इसको बंद कर दी थी दोस्तों यहाँ पे ये परमिशन सभी यहाँ पे लोकेशन की, तो यहाँ पे फाइव पैसा जो एप्लीकेशन है इसको लोकेशन की ज़रूरत नहीं होती है दोस्तों। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, यदि आपको लगे कि इस ऐप को तो इस इस चीज़ की परमिशन की ज़रूरत ही नहीं है तो उसको आप वहाँ पे परमिशन यहाँ पे डिक्लाइन कर दीजिएगा, यानी परमिशन रिमूव कर दीजिएगा। अब इसका बेनिफिट क्या होगा दोस्तों, इससे क्या होता है कि ये ऐप होते हैं जो कई सारे ऐप हमारे डेटा चोरी कर लेते हैं दोस्तों, उनको मिसयूज़ करते हैं। हमारे मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट्स वगैरह और यहाँ पे फ़ोटोज़ वीडियोज़ वगैरह इनको मिसयूज़ करते हैं दोस्तों। ये जितने भी ऐप होते हैं यदि इनको हम गलत परमिशंस दे देते हैं तो, सारे ऐप की बात नहीं कर रहा दोस्तों मैं यहाँ पे, फिर भी काफ़ी ऐप ऐसे होते हैं जो डेटा चोरी करते ही करते हैं दोस्तों। प्ले स्टोर पर भी बहुत सारे ऐसे ऐप आपको मिल जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पे आप ध्यान से ऐप को इंस्टॉल कीजिएगा और जो ऐप आपके मोबाइल में यूज ही नहीं आते उनको आप अनइंस्टॉल ही कर दे तो वो बहुत बढ़िया रहेगा दोस्तों। तो ये ट्रिक थी दोस्तों जो मैंने आपको बता दी है दोस्तों यहाँ पे। अब इसके अलावा और भी काफ़ी यहाँ पे आप देखेंगे, इसमें ही देख लीजिए। अब दोस्तों आपके मोबाइल में यदि आपको बैटरी सेव करनी है तो जितने भी ऐप है उनमें दोस्तों ये सारे ऐप क्या होते हैं, काफ़ी सारे ऐप बैकग्राउंड में यहाँ पे बैटरी खर्च करते हैं, यहाँ पे डेटा भी खाते हैं, डेटा खाते हैं तो बैटरी भी खाएगा, वहाँ पे बैटरी भी कंज्यूम करेगा और यहाँ पे आपके मोबाइल का इंटरनेट डेटा भी कंज्यूम करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बैटरी यूजेज का ऑप्शन देखिए, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है अलाउ बैकग्राउंड एक्टिविटी। तो मैंने तो यहाँ पे ऑफ कर रखा है, लेकिन आप इस आपके मोबाइल में ये ऑन होगा दोस्तों अलाउ बैकग्राउंड एक्टिविटी, तो इसको आप यहाँ पे ऑफ कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, ऑफ करने के बाद में स्टोरेज पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको आ, कुछ भी नहीं करना है। यदि आपके मोबाइल में ऐप काम नहीं आ रहा है कुछ भी, तो आप यहाँ पे क्लियर डेटा क्लियर के यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों। तो ये काम आप ज़रूर कर लीजिएगा अपने मोबाइल में दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल में जो भी कुछ ऐप ऐसे होते हैं जिनके नोटिफिकेशन आते रहते हैं और हम हम उनसे हमारे अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है, यानी कि हम नहीं चाहते कि उन ऐप की नोटिफिकेशन हमको दिखे, हमारे मोबाइल में आए। तो इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपके मोबाइल में जो भी ऐप है दोस्तों, जैसे कि आप, मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि ये एंजल वन ऐप है, इस पर मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा, ऐप इन्फॉर्मेशन पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे परमिशंस दिखेगी, यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशन दिखेगा, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे मैंने ऑफ़ कर रखा है क्योंकि मुझे अच्छी नहीं लगती है इस ऐप की यहाँ पे नोटिफिकेशन, तो मैंने इसको ऑफ़ कर रखा है। ये ऐसे ऑन रहता है लेकिन मैंने इसको ऐसे ऑफ़ कर दिया। तो यदि आपके मोबाइल में ऑन हो तो उसको ऑफ़ कर दीजिएगा, जिससे आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन नहीं आएगी और आप वहाँ पे परेशान भी नहीं होंगे। ठीक है गाइस, तो ये ट्रिक थी, ये मैंने आपको बता दी है, तो ये आप अपने मोबाइल में ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। कुछ ट्रिक थी जो ऑन करनी थी, कुछ ट्रिक थी जो ऑफ़ करनी थी, वो मैंने आपको बता दी। तो ये अपने मोबाइल में यहाँ पे आप अप्लाई कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।